बस तेरा साथ हो, वादों से आगे चाहे जो बात हो, बातों से।
दोस्तों क्या आप भी चाहते हो किसी की भी एनिवर्सरी में कुछ इस प्रकार का स्टेटस वीडियो क्रिएट करके विश करना, तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को सिखाऊंगा आपको कुछ इस प्रकार का एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो किस तरह से क्रिएट करना है। अगर दोस्तों ये वाला एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो अगर आप लोग खुद से क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर एंड तक देखते रहो। अगर दोस्तों ये वाला स्टेटस वीडियो अगर आप लोग मुझसे क्रिएट करवाना चाहते हो तो दोस्तों मुझे प्लीज़ कमेंट या इंस्टाग्राम पर ज़रूर मैसेज करना, या दोस्तों आप लोग इस नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, काइनमास्टर ऐप को ओपन करना है। काइनमास्टर ऐप ओपन करने के बाद आपका काइनमास्टर का इंटरफेस आपको कुछ इस प्रकार का आपको दिखने को मिलेगा। तो सिंपली से आपको न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करके आपको सिलेक्ट करना है नाइन इस टू सिक्सटीन और आपको नीचे क्रिएट में क्लिक करना है और एक बार आपको बैक आ जाना है। आपको लेफ्ट साइड के मिडिल में जो सेटिंग ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है, नीचे एडिटिंग में आना है और आपको डिफ़ॉल्ट फोटो ड्यूरेशन को फोर सेकंड पर रखना है और आपको डिस्प्ले मोड को फुल स्क्रीन और आपको ट्रांजैक्शन ड्यूरेशन को वन पॉइंट फाइव सेकंड रख के आपको बैक आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो मीडिया ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कम से कम दस से बारह फोटो आपको ऐड कर लेना है थर्टी सेकेंड वीडियो के लिए। फोटो ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस आपको कुछ इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर फोटो ऐड करने के बाद आपको पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाना है। जाने के बाद दोस्तों अगर आपका फोटो का साइज अगर कुछ इस प्रकार से आ रहा है तो आपको क्या करना है, दो उंगली से इस प्रकार से आपको जूम करके आपको यहाँ पर डबल लाइन में क्लिक कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट फोटो में आपको दोस्तों क्लिक करके आपको दोस्तों उसी तरह आपको सेटिंग मतलब दोस्तों पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाके फोटो को जूम करके एडजस्ट कर लेना है, ठीक है, जो कि मैं पहले से ही सभी फोटो में कर चुका हूँ। और एक चीज़ करना है जो कि आपको फिर से वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में आके और आपको फर्स्ट फोटो में क्लिक करके पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाना है। इस बार आपको डबल लाइन में टिक हटा लेना है और आपको एंड पोजीशन क्लिक करके आपको दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको एंड पोजीशन को आपको जूम करना है। नेक्स्ट फोटो में क्लिक करके आपको पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाना है। एंड पोजीशन में क्लिक करके इस प्रकार से आपको थोड़ा आपको इस प्रकार से जूम करना है, ठीक है। इसी प्रकार से दोस्तों आपको क्या करना है, वीडियो के एंड तक आपको एंड पोजीशन जूम कर लेना है। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो मैं वीडियो के एंड तक एंड पोजीशन जूम कर चुका हूँ। उसके बाद आपको प्लस वाला आइकन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ए वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड करना है। दोस्तों यहाँ पर आपका जितना प्लस वाला आइकन आपको मिल रहा है दोस्तों यहाँ पर आपको out speed split transaction effect जो है दोस्तों इसको आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। अगर आपका काइनमास्टर में ए वाला अगर ट्रांजैक्शन इफेक्ट अगर नहीं है तो इसको इंस्टॉल कैसे करना है, सिंपली से प्लस वाला आइकन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर जो होम वाला आइकन दिख रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपका नेट ऑन करके आपको दोस्तों यहाँ पर जो आपको सर्च ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जो भी ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको डाउनलोड करना है आपको नाम सही से आपको लिख लेना है। लिखने के बाद जैसे सर्च करोगे आपको दोस्तों ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा और डाउनलोड हो जाने के बाद इस प्रकार से आपको फोटो के मिडिल में जो प्लस वाला आइकन दिख रहा है यहाँ पर आपको ऐड कर लेना है, ठीक है। तो मैं फटाफट से वीडियो के एंड तक ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आप सभी को दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख रहे हो मैं वीडियो के एंड तक ट्रांजैक्शन इफेक्ट को सभी प्लस वाला आइकन में ऐड कर चुका हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में आके जो आपको फर्स्ट फोटो का लेंथ है इसको आपको इतना दूर कमाना है और एंड पोजीशन का फोटो को भी आपको कुछ इतना दूर तक कमा लेना है। उसके बाद दोस्तों आपका जितना फोटो आपको मिडिल में मिल रहा है आपको दोस्तों थोड़ा थोड़ा आपको बढ़ा लेने के बाद आपको दोस्तों इस वीडियो को थर्टी सेकंड तक आपको कर लेना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख रहे हो मैं थर्टी सेकंड तक इस वीडियो को कर चुका हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, इस एरो में आपको क्लिक करना है और करने के बाद आपको इस वीडियो को सेव एस करना है, ठीक है। जो कि दोस्तों ये वाला वीडियो मैं पहले से ही सेव एस कर चुका हूँ, तो आपको वीडियो को सेव कर लेने के बाद आपको बैक आ जाना है। के बाद दोस्तों आपको फोटो में क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर आपको जितना फोटो आपने ऐड किया था दोस्तों सभी फोटो का विग्नेट आपको कुछ इस प्रकार से आपको एक एक करके वीडियो के एंड तक आपको इस विग्नेट को आपको ऑन करना है, ठीक है। विग्नेट को ऑन करने के बाद दोस्तों आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में और लेयर ऑप्शन में जाके इफेक्ट ऑप्शन में आना है। बेसिक इफेक्ट में जाके आपको ब्लर वाला इफेक्ट को ऐड करना है और आपको क्या करना है, इस ब्लर को वीडियो के चारों ओर इस तरह से कर लेना है। सेटिंग ऑप्शन में आपको जाके आपको लेंथ ही रखना है और आपको इस ब्लर को वीडियो के एंड तक आपको ले चले जाना है। ले जाने के बाद स्टार्टिंग पोजीशन में आ जाना है और लेयर ऑप्शन में जाके आपको मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद एनिवर्सरी वाला टेम्पलेट वीडियो को ऐड करना है। एनिवर्सरी वाला टेम्पलेट वीडियो आपको किस तरह से डाउनलोड करना है आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। दोस्तों ये वाला एनिवर्सरी वाला टेम्पलेट वीडियो आपको ऐड करने के बाद आपको स्प्लिट स्क्रीन में जाके इसको फुल स्क्रीन करना है और आपको नीचे मिलेगा ब्लेंडिंग ऑप्शन और आपको करना है यहाँ पर स्क्रीन, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, लेयर ऑप्शन में जाके आपको मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करना है और आपने जो वीडियो काइनमास्टर से एक्सपोर्ट किया था उसको लेना है और लेने के बाद इसका लेंथ थोड़ा छोटा करना है, मतलब साइज छोटा करना है। छोटा करने के बाद यहाँ पर आपको टेम्पलेट का जो बॉर्डर है इसका लेंथ मुताबिक आपको इसको जूम करना है कुछ इतना दूर तक, ठीक है। जूम करने के बाद आपको नीचे मिलेगा आपको क्रॉपिंग ऑप्शन, ठीक है। दोस्तों क्रॉपिंग ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार से बॉर्डर का लाइन लाइन मुताबिक इसको क्रॉप करना है और ऊपर थ्री डॉट में क्लिक करके इसको सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है, ठीक है। सेंड टू बैकवर्ड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका वीडियो जो है फ्रेम में बहुत अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको लेयर ऑप्शन में जाके आपको मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको दोस्तों कोई भी एक फ़ोटो को आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आपको पाँच छः फ्रेम मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको फ्रेम के अंदर आपको फ़ोटो ऐड करना है, ठीक है।
तो सिंपली से मैं एक फ़ोटो को ले लिया हूँ और फ़ोटो को लेने के बाद आपको क्रॉपिंग ऑप्शन में जाके मार्क्स ऑन करना है, शेप्स में जाके गोल वाला शेप्स को लेना है। लेने के बाद दोस्तों आपको इस शेप्स को इस तरह से एडिट करना है और इस जगह पर आपको फ़ोटो को एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। मतलब दोस्तों फ़ोटो का साइज़ आपको थोड़ा छोटा करना है और छोटा करने के बाद यहाँ पर आपको जो गोल वाला फ्रेम मिल रहा है यहाँ पर आपको दोस्तों फ्रेम के ऊपर आपको बहुत अच्छे से आपको ये वाला फ़ोटो को आपको सही से एडजस्ट करके बैठाना है, ठीक है। और ऊपर थ्री डॉट में क्लिक करके इसको आपको सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है। करने के बाद दोस्तों आपको फ़ोटो में क्लिक करके और फ़ोटो का लेंथ आपको कर लेना है वीडियो के एंड तक, ठीक है। इसी प्रकार से दोस्तों आपको क्या करना है, लगातार आपको तीन फ़ोटो और आपको इसी प्रकार से ऐड कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख रहे हो मैं बहुत अच्छा अच्छा फ़ोटो मैं यहाँ पर फ्रेम में एडजस्ट कर चुका हूँ। और दोस्तों फ़ोटो ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर वीडियो में म्यूजिक ऐड करने के लिए आपको ऑडियो ऑप्शन में जाना है और जो भी सॉन्ग आपको बेटर है दोस्तों सॉन्ग ऑप्शन में आके आपको जैसे प्लस वाला आइकन में क्लिक करोगे और दोस्तों यहाँ पर सॉन्ग नीचे ऐड हो जाएगा, ठीक है। जैसे दोस्तों आप लोग वीडियो को प्ले करोगे आपका भी वीडियो मेरे तरह कुछ इस प्रकार से एडिटिंग हो जाएगा। अगर दोस्तों आपको इस प्रकार का वीडियो एडिटिंग अगर आपको क्रिएट करने में अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था। अगर दोस्तों इस वीडियो को अगर आप सभी को अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो दोस्तों मिलते हैं एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था।